नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपनी YouTube चैनल PFP में। Weekly Q&A Session की शुरुआत करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, नज़ारा टेक्नोलॉजीज में क्या करना चाहिए लॉन्ग टर्म के लिए? मेरा एवरेज प्राइस 2500 का लेवल है, क्या मुझे अपना प्राइस मिल सकता है या फिर नहीं मिल सकता है? तो देखिए, नज़ारा टेक्नोलॉजीज गेमिंग इंडस्ट्री में काम करती है और काफ़ी ज़्यादा शुरुआती स्टेज में है। ये पूरी इंडस्ट्री एक्चुअली काफ़ी ज़्यादा शुरुआती स्टेज में नजर आती है और अभी के लिए तो फिनेंशियल्स भी आपको इतने ज़्यादा मजबूत नजर नहीं आते हैं। तो मेरे हिसाब से तो फिनेंशियल्स मजबूत हो जाए उसके बाद ही खरीदारी करनी चाहिए। और टेक्निकली भी स्टॉक आपको बहुत ही ज़्यादा वीक नजर आता है। आप देख पाएंगे जैसे ही हमें ये 1450 का लेवल टूटता हुआ नजर आया, स्टॉक काफ़ी ज़्यादा वीक हो चुका है। तो मेरे हिसाब से तो 1450 के ऊपर सस्टेन होता है तो वो भी एक बड़ी बात रहेगी। 2500 का लेवल तो मेरे हिसाब से अभी मुश्किल नजर आता है। Could you please pick one stock each from below for better growth? HDFC Bank या फिर कोटक बैंक, कौन सा सिलेक्ट करना चाहिए? अगर ग्रोथ अच्छी चाहिए तो यहाँ पर सीधा हिसाब है, जो छोटी कंपनी रहेगी वहाँ पर आपको अच्छी ग्रोथ मिलेगी। तो यहाँ पर कोटक बैंक है, HDFC लाइफ और ICICI Lombard. एक्चुअली ये कंपैरिजन सही नहीं है, एक जनरल इंश्योरेंस है और दूसरा लाइफ इंश्योरेंस है। TCS और इन्फोसिस में इन्फोसिस, HUL और नेस्ले में Nestle. Thanks a lot Kishan sir for yet another wonderful and educational video. Thank you sir. आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं, फिलहाल आपने यहाँ पर अभी तक कोई फंड्स डिप्लॉय नहीं किए हैं, आपके पास एक्चुअली फंड्स नहीं है डिप्लॉय करने के लिए। आप ये प्लान कर रहे हैं कि मार्केट नीचे जा सकता है, तो कुछ स्टॉक्स हैं जैसे कि CDSL हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव हो चुके हैं, और ऐसे ही कुछ स्टॉक्स हैं जो कि आपके Portfolio में नो प्रॉफिट नो लॉस पे चल रहे हैं या फिर मिनिमम प्रॉफिट पे चल रहे हैं। तो आपका ये प्लान है कि ऐसे स्टॉक्स में से अभी निकल जाना चाहिए, फंड्स गैदर करना चाहिए और जब गिरावट देखने को मिलती है तब आप खरीदने के बारे में सोच सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए प्लस और माइनस दोनों रहता है। अगर ये आपने स्टॉक बेच दिया तब मार्केट रिकवर हो गया, मार्केट ऊपर चला गया, तो आपको बहुत ही ज़्यादा टेंशन हो सकता है कि अभी क्या करें, अभी मैंने बेच दिया फिर से आप खरीद नहीं पाएंगे। तो अगर आप ये जो नेगेटिव पॉइंट है उसको एक्सेप्ट करते हैं, समझ रखते हैं कि भाई ऐसा भी हो सकता है, तो इसमें कोई मुझे प्रॉब्लम नज़र नहीं आता है। क्योंकि पर्सनली मैंने ऑलरेडी बता दिया है कि भाई निफ्टी में मैं थोड़ा बायस्ड हूँ कि यहाँ पर गिरावट हो सकती है। फंडामेंटल फैक्टर्स भी हमने डिस्कस किए थे और टेक्निकली मेन तो काफ़ी ज़्यादा वीकनेस आपको चार्ट पर नजर आती है, तो गिरावट हो सकती है, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। 14,000 का लेवल अगर निफ्टी में आ जाता है तो मैं बहुत ज़्यादा सरप्राइज नहीं होने वाला हूं। तो अगर आप फंड गैदर करने के लिए कुछ शेयर्स बेचना चाहते हैं तो ये फैक्ट एक्सेप्ट करना ज़रूरी है कि यहाँ पर शायद गिरावट ना भी हो और अच्छी तेज़ी भी देखने को मिल जाए, तो ये शेयर्स आपके बिके रह जाएंगे, आप वापस खरीद नहीं पाएंगे, ऐसा सारा प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। तो ये रिस्क आपको देखते हुए आपको डिसीजन लेना ज़रूरी हो जाता है। Please compare Tata Elxsi and LTTS business and which is better for long term and buying level. तो देखिए लॉन्ग टर्म के लिए बिजनेस हम ज़रूर कंपेयर करेंगे।
Tata Elxsi automotive में ज़्यादा काम करता है, एलटीटीएस के हर एक सेक्टर में आपको थोड़ा बहुत काम नजर आता है, टेक्नोलॉजी स्टॉक है, तो यहाँ पर लॉन्ग टर्म के लिए तो आप खरीदारी करने के बारे में सोच सकते हैं, अच्छी कंपनीज हैं, लेकिन अभी खरीदारी करनी है तो मैं एलटीटीएस को ज़्यादा प्रेफर करूंगा। Tata Elxsi में मेरे हिसाब से अभी खरीदारी नहीं करनी चाहिए। मैंने बहुत ही ज़्यादा क्लियरली वो वीडियो में बता भी दिया है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो टॉप राइट कॉर्नर पर आपको लिंक मिल जाएगी, आप वो वीडियो देख सकते हैं। मेरे हिसाब से Tata Elxsi में आपको अच्छी खासी गिरावट देखने को मिल सकती है। एक्चुअली देखा जाए तो मैंने वीडियो बनाया, उसके बाद वो कुछ 15-20% एक ही दिन में जंप भी हो चुका है, लेकिन मेरे हिसाब से यहाँ पर लॉन्ग टर्म के लिए वैल्यूएशंस हमारे साथ बिल्कुल भी नहीं है। टेक्निकल्स भले ही अभी स्ट्रॉन्ग चल रहे हैं, लेकिन चार्ट बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेच हो चुका है। रेयर केस में ऐसा होता है कि चार्ट एक बार बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेच हो जाए उसके बाद भी आपको ऊपर जाता हुआ नजर आए। मैंने दो तीन स्टॉक ही देखे हैं, एक है आइसर मोटर और दूसरा ब्रिटानिया का स्टॉक है, जो कि ऐसे भागते गए भागते गए, बहुत टाइम के बाद वो रुके थे। ऐसे केस बहुत कम होते हैं, तो मैं प्रोबेबिलिटी के साथ जाना चाहूँगा। Tata Elxsi में मेरे हिसाब से अभी के लिए अवॉइड करना चाहिए। अगर आपको काम करना ही करना है, आपको कन्विक्शन है तो जा सकते हैं, ये मैं अपना व्यू आपको बता रहा हूं, लेकिन फिर भी एक स्टॉप लॉस जरूर लीजिएगा, ऐसा मेरा मानना है। आईपीओ अलॉटमेंट मिला है GR Infra में, आप अब भी होल्ड कर रहे हैं, क्या करना चाहिए करंट एनवायरनमेंट को देखते हुए? तो GR Infra तो देखिए टेक्निकली काफ़ी ज़्यादा वीक नजर आता है। जैसे ये स्टॉक हमें 1600 के नीचे जाता हुआ नजर आया, स्टॉक में वीकनेस देखने को मिली। ये जो रिटेस्ट का लेवल था ये एक अपॉर्चुनिटी थी बेचने के लिए। अब भी अगर स्टॉक में आपको तेज़ी देखने को मिलती है तो आप यहाँ पर एग्जिट करने के बारे में सोच सकते हैं, बेहतर अपॉर्चुनिटीज मार्केट में अवेलेबल नजर आती है। CDSL, KPR Mill और KP Tech के वैल्यूएशंस पे मेरा क्या व्यू है? देखिए CDSL का वीडियो तो हमने आज ही बनाया है, आप वो वीडियो देख सकते हैं। वहां पर हमने देखा कि वैल्यूएशंस एक्सट्रीमली महंगे नहीं है, एक्सट्रीमली सस्ते भी नहीं है। KPR Mill और KP Tech इनके भी वैल्यूएशन एक्सट्रीमली महंगे नहीं चल रहे हैं, 100-150 के पी रेशियो पर ये लोग ट्रेड नहीं कर रहे हैं। लेकिन क्या होता है stock market में कई बार वैल्यूएशन ये सब साइड में रह जाता है, बाकी एक बार सिर्फ लिक्विडिटी काम करती है। लिक्विडिटी भाई शेयर कैसा चला है पास्ट में, अगर मैंने कोई शेयर सौ रुपये पे खरीद के रखा है, वो अगर हज़ार हो गया तो मैं प्रॉफिट बुकिंग करना चाहूँगा जब मार्केट का माहौल ख़राब हो जाता है। और जैसा कि मैंने अभी Tata Elxsi में भी बताया, जब चार्ट बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेच हो जाता है, स्ट्रेच का मतलब है कुछ भयंकर तेज़ी शॉर्ट टाइम में आपको देखने को मिली है, दो साल में दस गुना हो गया, तो ये चार्ट बहुत ही स्ट्रेच हो चुका है। नीचे के लेवल्स पे आपको कोई बड़े सपोर्ट नजर नहीं आते हैं, क्योंकि स्टॉक ने ट्रेड ही कहाँ किया है, थोड़ा ऊपर ऐसा करता है ऊपर चला जाता है, थोड़ा ऐसा करता है ऊपर चला जाता है, तो यहाँ पर ज़्यादा ट्रेड नहीं किया है, इसीलिए यहाँ पर स्टॉप लॉस लेकर काम करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि ऐसे शेयर्स में दो तीन साल के लिए आपको time correction, price correction easily दिखाई पड़ सकता है। ये कोई लार्ज कैप कंपनीज नहीं है, स्मॉल कैप मिड कैप के लिए ये कोई बड़ी बात नहीं है। Metal Stocks पे मेरा क्या व्यू है यहाँ पर करंट सिचुएशन को देखते हुए? सेल, नालको, एनएमडीसी में आपने खरीदारी की थी, वो 20% नीचे चल रहे हैं, तो अभी क्या करना चाहिए? तो निफ्टी मेटल के बारे में बात करते हैं। आपने इंडिविजुअल कई शेयर्स लिए, हम पूरा निफ्टी मेटल देख लेते हैं। ये ऑल टाइम चार्ट है 2011 से चार्ट हमारे सामने है, आप देख पाएंगे यहाँ पर कोई ग्रोथ आपको देखने को नहीं मिली है। भले ही आपने यहाँ पर खरीदा होता या बॉटम पे भी खरीदा होता तो भी यहाँ पर भी खरीदा है, तो ये कोई ग्रोथ लॉन्ग टर्म की ग्रोथ ऐसे हम नहीं कह सकते हैं। ये तो साइक्लिकल ग्रोथ है, ये वापस नीचे भी आ सकता है और पास्ट में हमने कई बार देखा है ये पूरा सेक्टर ही साइक्लिकल है। तो यहाँ पर वैसे भी लॉन्ग टर्म के लिए निवेश नहीं करना होता है, जब लोअर एंड पे होता है तब हम खरीदारी कर सकते हैं। तभी अगर आप स्टॉप लॉस के बिना खरीदारी करना चाहें, रिस्क लेना चाहते हैं इतना तो कर सकते हैं, वरना ऐसे साइक्लिकल सेक्टर में तो stop loss is a must. और फिलहाल भी यहाँ पर आपको वीकनेस नजर आती है। सपोर्ट मैंने ड्रॉ किए हैं, दो सपोर्ट हैं, ये पहला ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट है और यहाँ पर ये लो बना हुआ था। ये पूरा जोन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अगर ये जोन टूट जाता है तो ईजिली आपको 4000 का निफ्टी मेटल दिखाई पड़ सकता है और बाद में कैसा प्राइस एक्शन बनता है और भी नीचे आ सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है क्योंकि पास्ट में भी आपको ये सिचुएशन देखने को मिली है। तो मेरे हिसाब से एवरेज नहीं करना चाहिए, सेल ऑन राइस की यहाँ पर आपको अपॉर्चुनिटी ढूंढनी चाहिए। हो सके उतना यहाँ पर नई पोजीशन अगर बनाते भी हैं तो भी स्टॉप लॉस लेकर ही बनानी चाहिए। ओरिएंट इलेक्ट्रिक लॉन्ग टर्म का व्यू क्या है, क्या ये Next Havells बन सकता है? तो मेरे हिसाब से अगर आप Next Havells ढूंढ रहे हैं तो पॉलीकैब बेटर चॉइस है। ओरिएंट इलेक्ट्रिक खराब कंपनी है ऐसा मैं नहीं कह रहा, लेकिन पॉलीकैब में मुझे पर्सनली ज़्यादा बेहतर अपॉर्चुनिटीज नजर आती है। ओरिएंट इलेक्ट्रिक में क्या करना चाहिए, तो इसके चार्ट पर हमें 270 का लेवल इंपॉर्टेंट नजर आता है। पास्ट में रेजिस्टेंस था, फिर सपोर्ट बन गया, अब वापस वहीं पर आ चुका है। Kind of head and shoulder pattern भी हमें बनता हुआ नजर आता है। तो यहाँ पर 270 के नीचे जाता है तो एग्जिट कर देना चाहिए। यहाँ पर दूसरे अच्छे स्टॉक्स में आप निवेश करने के बारे में सोच सकते हैं। MTAR Technologies और डेटा पैटर्न्स में लिमिटेड क्वांटिटी है लॉन्ग टर्म के लिए। फिलहाल आपकी स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए, सिर्फ यही स्टॉक्स हैं जहां पर आपको प्रॉफिट हो रहा है। तो MTAR Tech के बारे में बात करें तो यहां पर इसका जो सपोर्ट है ग्यारह सौ पैंसठ, ग्यारह सौ पचास के आसपास का एक सपोर्ट एरिया हमें यहां पर नजर आता है। रेजिस्टेंस के बारे में बात करें सत्रह सौ के आसपास का एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। स्टॉक तो वीक हो चुका है, उसमें कोई डाउट नहीं है। अभी यहाँ पर आपको सेल ऑन राइज के बारे में सोचना चाहिए। टेक्निकली स्टॉक अभी सेल ऑन राइज हो चुका है, लिमिटेड क्वांटिटी में है। अगर आपको यहाँ पर विश्वास है, कंपनी पर कन्विक्शन है, होल्ड करना चाहें तो कोई इशू नहीं है। बाकी टेक्निकली तो यहाँ पर सेल ऑन राइज की स्ट्रैटेजी अपनानी चाहिए। डेटा पैटर्न्स के बारे में बात करें, यहाँ पर अभी इतना ज़्यादा सेल ऑन राइज वाला माहौल नहीं बना है। यहाँ जब तक ये स्टॉक 580 के सपोर्ट के ऊपर है, 580 से 650, 680 का ये पूरा जोन एक सपोर्ट जोन है, जब तक इसके ऊपर है अच्छी बात है, इसके नीचे जाता है तो मेरे हिसाब से एग्जिट करना चाहिए। As you had already given buying levels for few large cap IT, require your view on KP Technologies और Birla Soft. तो large cap ITs में तो हमने कुछ लेवल्स अपडेट कर दिए, जैसे कि TCS, Infosys हो गया। KP Tech के बारे में बात करें तो KP Tech में फिलहाल यहाँ पर छः महीने का अगर हम व्यू लेते हैं तो छः महीने में आपको अच्छी खासी गिरावट देखने को मिल सकती है। देखिए हमने डिस्कस भी किया था, चार्ट स्ट्रेच हो जाते हैं। ये दो हज़ार इक्कीस में देखिए कहाँ पर सौ के आसपास था, फिलहाल ये आठ सौ हो गया है। तो ये चार्ट काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेच हो चुका है। तो यहाँ पर ये गिरावट होती है तो ये बड़ी बात नहीं है, लेकिन परसेंटेज टर्म्स में आठ सौ से पाँच सौ आ गया तो अपना Portfolio कितना डूब सकता है आप समझ सकते हैं। इसलिए मेरा मानना है कि यहाँ पर ऐसे स्टॉक्स में स्टॉप लॉस लेकर काम करना जरूरी हो जाता है। यहाँ पर एक बार ऑलरेडी ये तेजी आई, ये ब्रेकआउट हुआ, ये कंसोलिडेशन हुआ, ब्रेकआउट हुआ, रिटेस्ट किया, फिर यहाँ पर तेज़ी आनी चाहिए थी, ये 600 का लेवल रेजिस्टेंस की तरह दिखाई पड़ा, वापस नीचे आया और स्टॉक उसके भी नीचे आता हुआ नजर आता है। तो मेरे हिसाब से अब भी मौका है एग्जिट करने के बारे में सोच सकते हैं। टेक्निकली अब ये वीक है, जब तक ये ये हाई नहीं तोड़ देता है तब तक हम यहाँ पर बुलिश नहीं हो सकते हैं। बिरला सॉफ्ट के बारे में बात करें तो यहाँ पर तो ऑलरेडी गिरावट हो चुकी है, वीकली क्लोज भी हो चुका है, अब भी मौका है निकलने के बारे में सोच सकते हैं। छः महीने के लिए आपने पूछा है तो छः महीने के लिए तो ये वीक ही चल रहे हैं, जब तक अब ये 500 के ऊपर नहीं जाता है तब तक हम इसे ज़्यादा स्ट्रांग नहीं मान सकते हैं, या फिर नीचे कोई ऐसा प्राइस एक्शन बनाता है तो हम मान सकते हैं कि भाई स्टॉक में कुछ तेज़ी दिखाई पड़ रही है। सर इस गिरावट में आप Model Portfolio पेड मेंबर के लिए बनाइए, इसमें दो तीन साल के लिए अच्छे रिटर्न्स मिल सकते हैं। अभी तो देखिए मैंने वीडियो में कहा है कि भाई मेरे हिसाब से गिरावट हो सकती है, चौदह हज़ार nifty आ सकता है, तो सोलह हज़ार nifty पे कोई भी Model Portfolio कोई भी खरीदारी एग्रेसिवली करने का कोई सेंस नहीं बनता है। और Model Portfolio हमने ऑलरेडी बना कर रखे हैं। देखिए Model Portfolio बार बार चेंज करने की ऐसे ज़रूरत नहीं होती है। जब हम इन्वेस्टमेंट के बारे में बात करते हैं, इन्वेस्टमेंट में फंडामेंटल्स बार बार चेंज नहीं होते हैं कंपनी के, वो रेयरली आपको चेंज होते हुए नजर आते हैं। बाकी एक बार हमने अच्छी कंपनीज को सिलेक्ट कर लिया कि भाई अच्छे अलग अलग सेक्टर से अच्छी अच्छी कंपनी सिलेक्ट कर ली, उनका एलोकेशन डिसाइड कर लिया, उसके बाद as a investor, as a market participant हमारा यही काम है कि कैसे हम लोग एलोकेशन को मैनेज करते जाएंगे। अगर एलोकेशन कहीं पर बहुत कम हो गया है तो जहां पर ज़्यादा हो गया है वहां से पैसा निकलकर कम वाले में डाल देना है। इस प्रकार से बस Portfolio को मैनेज करना होता है। ऑलरेडी हमने Model Portfolios बना दिए हैं, आप वो वीडियो देख सकते हैं। यहाँ पर नए Model Portfolios की फिलहाल मुझे कोई ज़रूरत नज़र नहीं आती है और इनफैक्ट अभी वो टाइम भी नहीं चल रहा है कि मार्केट में एग्रेसिवली हमें निवेश करना चाहिए। What is the best level to accumulate PI industry on Affle, और क्या डिमांड हमें 2800 तक आता हुआ नजर आ सकता है बेस्ड ऑन it results? तो फिलहाल जिस प्रकार की मार्केट है गिरावट हो सकती है, नो डाउट 2800 का लेवल कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन अगर शॉर्ट टर्म के बारे में बात करें, मैं अभी ज़्यादा बियरिश नहीं हूँ क्योंकि 4000 से गिरता आ रहा है, 3200 के लेवल पे आ चुका है। और ये कई बार ऐसा होता है कि रिजल्ट्स बुरे हैं लेकिन स्टॉक ऊपर चला जाता है क्योंकि रिजल्ट से पहले स्टॉक ऑलरेडी गिर गया है, तो मार्केट आपको ये सरप्राइज दे सकता है। शायद ऐसा हो कि कल परसों में आपको तेजी देखने को मिले, स्टॉक आपको ऊपर जाता हुआ नजर आए, ये सिचुएशन भी आपको बनती हुई भी नजर आ सकती है। पीआई इंडस्ट्री के बारे में बात करें, स्टॉक एक अच्छे लेवल पे है, टेक्निकली वीक है नो डाउट। ये जो फॉल देखने को मिला काफ़ी ज़्यादा वीकनेस यहाँ पर दिखाई पड़ती है, लेकिन as a long term investor खरीदना चाहें तो खरीदने के बारे में सोच सकते हैं। यहाँ पर 2000 पे भी आता है तो आप यहाँ पर बाय ऑन डिप्स करने के बारे में सोच सकते हैं। Affle के बारे में बात करें तो यहाँ पर मेरे हिसाब से वेट करना चाहिए। Affle काफ़ी ज़्यादा वीक नज़र आता है, अपने ट्रेंड लाइन पर ट्रेड कर रहा था, लेकिन फिलहाल हमें ये ट्रेंड लाइन टूटती हुई नज़र आई है। हज़ार का एक लास्ट यहाँ पर आशा है कि भाई हज़ार पे कुछ सपोर्ट लेके ऊपर चला जाए तो अच्छी बात है, लेकिन अगर हज़ार का लेवल पे ऐसा करके कुछ तोड़ देता है तो सीधा आपको साढ़े सात सौ आठ सौ का लेवल देखने को मिल सकता है, तब आप खरीदारी के बारे में सोच सकते हैं।
बाइंग लेवल्स क्या होने चाहिए बजाज फाइनेंस के? करंट मार्केट प्राइस अच्छा है, एचडीएफसी लाइफ के लिए भी अच्छा है, डीमार्ट के लिए भी अच्छा है, IRCTC में भी थोड़ी बहुत खरीदारी करना चाहें तो करने के बारे में सोच सकते हैं। एक्चुअली वो जो इशू हुआ था कन्वीनियंस फी का, उसके बाद मेरा यहाँ पर ज़्यादा मन उठ गया एक्चुअली कि यहाँ पर अभी एक ऐसा कुछ सर्कुलर आता है और यहाँ पर सिचुएशन बदल जाती है, तो पीएसयू स्टॉक से अभी दूर रहना ही मेरे हिसाब से लॉन्ग टर्म के लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा। इसलिए बाकी खरीदारी करना चाहें थोड़ी बहुत कर सकते हैं। Galaxy Surfactant का मेरा क्या व्यू है और बेस्ट लेवल्स क्या है फ्रेश एंट्री के लिए, तो Galaxy Surfactant as a company अच्छी कंपनी है और फिलहाल यहाँ पर चार्ट के बारे में बात करें तो कंपैरेटिवली चार्ट इतना वीक नहीं है मेरे हिसाब से, जिस प्रकार से मार्केट में गिरावट हो रही है। अभी ये एक चैनल में ट्रेड कर रहा है, यहाँ पर ये जो लेवल टूटता हुआ नजर आया, लेकिन फिर भी ये चैनल में आपको ये ट्रेड करता हुआ नजर आया। ऐसा नहीं हुआ था कि जैसे ही ये सपोर्ट टूट गया तो स्टॉक क्रैश हो गया, नीचे के लेवल से आपको तुरंत बाइंग भी एमर्ज होती हुई नजर आई। तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि इसी चैनल में कुछ समय के लिए और ये ट्रेड कर सकता है। तो यहाँ पर कौन से लेवल पे हम सपोर्ट एक्सपेक्ट कर सकते हैं, 2500, 2400, ये जोन इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर इसने थोड़ा कॉन्सोलिडेट किया था, उसके बाद तेजी आई थी, तो ये जोन पे हम खरीदारी एक्सपेक्ट कर सकते हैं, बाइंग होती हुई नजर आ सकती है। How to find bottom of any stock as you shared bottom stock. देखिए मैंने ऐसे कभी भी बॉटम स्टॉक्स बॉटम बन गया तो ये तो हम अंदाज़ा लगाते हैं, ऑफकोर्स यहाँ पर कुछ प्राइस एक्शन देख के अंदाज़ा लगाते हैं। बाकी जब बॉटम बन गया हो तभी नहीं पता होता है कि ये बॉटम बन गया है, कुछ टाइम के बाद हम ये एनालिसिस के हिसाब से पता लगा सकते हैं कि अभी हाई चांसेस हैं कि ये बॉटम बन गया। आप समझ रहे हैं ना, जब ये स्टॉक गिर गया, ये एकदम सौ रुपये पे आ गया, ये बॉटम है, ऐसा कोई नहीं कह सकता। तेज़ी आती है, एक सौ दस जाता है, कुछ ऐसा प्राइस एक्शन बनता है, तब हम ये बोल सकते हैं कि भाई शायद अभी ये बॉटम बन गया है, वापस आपको ये लेवल्स देखने को नहीं मिलेंगे, ऐसा हम एनालिसिस करते हैं। तो ये आप कैसे कर सकते हैं, कोई भी अगर आप चार्ट ओपन करेंगे, वीकली चार्ट ओपन कीजिए, ज़्यादा अच्छा रहेगा, इजीली आप एनालिसिस कर पाएंगे। जो भी इंपॉर्टेंट सपोर्ट नजर आता है वो मार्क कर लेना चाहिए। स्टॉक सपोज अभी फिलहाल यहाँ पर चल रहा है, इंपॉर्टेंट सपोर्ट नीचे के साइड यहाँ पर है, स्टॉक कंटिन्यूसली नीचे आ रहा है, तो यहाँ पर जब भी आ जाता है इसके टाइम पे आपको कुछ डबल बॉटम बनता हुआ नजर आता है। सपोर्ट लिया, ऊपर गया, फिर से नीचे आया, सेम लेवल से सपोर्ट लेकर ऊपर गया, ये लेवल टूटता हुआ नजर आया, इसे डब्ल्यू पैटर्न कहते हैं। ये लेवल अगर आपको टूटता हुआ नजर आता है, ऐसी कुछ सिचुएशन आपको नजर आती है, तो हम मान सकते हैं कि यहाँ पर अभी बॉटम बनने के चांसेस आए हैं और यहाँ से स्टॉक वापस रिकवरी की तरफ जा सकता है। लार्सन एंड टुब्रो और SRF में क्या करना चाहिए, आपका इन्वेस्टमेंट होराइजन तीन साल से ज़्यादा का है, करंट मार्केट प्राइस पे क्या करना चाहिए। तो एल एंड टी के बारे में बात करें तो एल एंड टी 1460 से करके 1600 का ये वाइड जोन है, ये आपको एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट की तरह नजर आ सकता है क्योंकि पास्ट में यही लेवल रेजिस्टेंस की तरह देखने को मिला था, फिर सालों के बाद ये ब्रेकआउट हुआ, थोड़ी बहुत रैली आई, 2000 तक गया, वापस यहाँ पर आ चुका है। तो यहाँ पर हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि स्टॉक थोड़ा सपोर्ट लेकर वापस ऊपर जा सकता है। स्टॉप लॉस के साथ काम करना मेरे हिसाब से यहाँ पर ज़रूरी हो जाता है। अभी तो नहीं करना चाहिए क्योंकि अभी तो कोई रिकवरी नहीं आई है, यहाँ पर कोई ग्रीन कैंडल देखने को मिले तब थोड़ा बहुत आप यहाँ पर बुलिश होने के बारे में सोच सकते हैं।
SRF के बारे में बात करें तो SRF में जो सपोर्ट नज़र आता है 2000 से करके 2100 का लेवल है। यहाँ पर तो मेरे हिसाब से वेट एंड वॉच ही करना चाहिए, क्योंकि इतना यहाँ पर भी देखिए चार्ट बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेच हो चुका है और ऊपर के लेवल से आपको अच्छी खासी सेलिंग भी नज़र आती है और फिलहाल ये चैनल में भी आपको ब्रेकडाउन देखने को मिला है, तो ये स्टॉक आपको नीचे आता हुआ नजर आ सकता है। इसे मेरे हिसाब से अभी के लिए अवॉइड करना चाहिए। Most stocks are showing heavy correction. कौन से स्टॉक को एक्यूमुलेट करना चाहिए? ग्रोथ स्टॉक जैसे कि नौकरी, बजाज फाइनेंस, कंसिस्टेंट कंपाउंडर जैसे कि पिडिलाइट, एशियन पेंट्स में, तो यहाँ पर आप खरीदारी कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है, अच्छे प्राइसेस पे आ चुके हैं। तो क्या हमें लार्ज कैप पर ही फोकस करना चाहिए या फिर मिड कैप स्मॉल कैप में भी जाना चाहिए? देखिए स्मॉल कैप और मिड कैप में आपको और गिरावट देखने को मिल सकती है। इनफैक्ट मेरे हिसाब से, जो कि मैंने ओपनली एनालिसिस शेयर भी की है, लार्ज कैप यानी कि निफ्टी फिफ्टी भी फोर्टीन थाउजेंड का लेवल हमारे लिए ओपन है, वो लेवल आ सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। तो सोचिए अगर लार्ज कैप निफ्टी फिफ्टी फोर्टीन थाउजेंड आता है तो मिड कैप स्मॉल कैप की क्या हालत होगी। तो इसीलिए मेरा मानना है अभी वेट करना चाहिए। और ऐसा नहीं है कि अपने साथ कोई सिचुएशन चल रही है, ना ही अपने साथ टेक्निकल स्ट्रेंथ है, चार्ट भी वीक चल रहे हैं। ऐसा भी नहीं है कि कंपनी के वैल्यूएशन सस्ते हैं, वैल्यूएशन भी महंगे नजर आते हैं, और जो फंडामेंटल फैक्टर्स हैं, इंटरेस्ट रेट का साइकिल है, ये सब भी अपने साथ नहीं है, इन्फ्लेशन अपने साथ नहीं है। तो अभी जल्दबाजी करके फोमो में आके मेरे हिसाब से स्मॉल कैप मिड कैप में बहुत अग्रेसिवली इन नहीं होना चाहिए। यहाँ पर हम मिस ना कर जाए इसलिए थोड़ा बहुत खरीदिए, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए अभी आपने खरीदा और बाय चांस मार्केट और गिर गया तभी आपके पास पैसा नहीं है। ये सिचुएशन को हमें अवॉइड करना चाहिए। क्या यहाँ पर वीक स्टॉक को एग्जिट कर देना चाहिए और यहाँ पर अच्छे स्टॉक में इन्वेस्ट करना चाहिए? डेफिनेटली ये तो देखिए कोई टाइम होता ही नहीं है सही टाइम। यहाँ पर डेफिनेटली आपको वीक स्टॉक्स में से एग्जिट करना चाहिए और अच्छे स्टॉक्स में ही निवेश करना चाहिए। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आता है। Thank you, stay happy, happy investing.